महानगर के थाना नाखफणी अंतरगत महला दस्वा घाट इस्थत ग्लोबल एक्सपोर्ट्स नामक फर्म में काम करने वाली एक महला मजदूर ने फर्म स्वामी पर उसका शोशन वा उत्पिलन किया जाने का आरोप लगाते हुए भूख हर्ताल का बेगल बजा दिया है रानी सैनी नामक महला का आरोप है कि वे कई वर्षों से इस फर्म में काम कर रही थी महिला का अरोप है कि उसे अकारण नौक्री से रिकाल दिया गया और उसका वेतन भी नहीं दिया गया है पिरित महिला पीतल मजदूर यूनिन के बैनर तले SSP काराले के सामने मंगलवार से भूखर्ताल पर बैठ नहीं है पिरित महिला का कहना है कि जब तक इंसाफ नहीं मलता वह यहां पर भूखर्ताल पर बैठी रहेगी इस विशे में जानकारी देते हुए भूखर्ताल पर बैठी रानी सैमनी नामक पिरित महिला ने सिटी चानल संवादाता को बताया पूले होगा बोले जा तुक से जो उखाड़ा जा उखाड़ ले मेरा गंदी गालियां बगी मुझे और बोले निकल जाए यहां से आज कबाद मेरी प्रक्री में कदम मत अगना ना मुझे तनका दी और मेरा बॉनस जो किया ता वो भी काट लिया यहां और मेरी यह मांगए और एक हमारे आपके साथ में और जी हाँ एक महें उख्कुमारे हमारे साथ में उनको भी परिशान कर रखा है वो भी कभी नो एक डेड़ महीने से तो वो भी नहीं नहीं तो भी नहीं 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 लोग डाउन से कभी बुला लेता है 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 कभी बुला ले धने पर रानी सैनी के साथ बेबी रामु देवी महेश कुमार एवं संजीफ शुक्ला भी बैठे हुए है